फेची शीजम और फ्रॉटिरीजम ये दोनों सेक्शुल विमारी के बारे में मैं ये वीडियो में बात्चीत करने वाला आई आपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक क्याएकर मैं मनोविकार सेक्स रोग सम्मोहन तथा विसन मुक्ति तक गयों महाराष्ट में अकोला में प्रैक्टिस करता हूँ पेचिशिजम में होता गया है कि यो वेक्ति है जिसको यो प्रॉब्लम है जिसको य спокой बीमारी है हो बाइट कपड़े होंगे है किया कोई यिए फिर लेडी इसके वह वह चुराना जा एककान तमी जाना है और अपने बॉड़ी और वो गिस ला ब मज़ हो पांई पार्स को मज़ा आता है कि लेडा कोई अब्जेक्ट्स मु सबस्क्ता है या बैंगल्स है ऐसा कोई भी चीज उठाना और वो घिसना अब यह कभी-कभी व्यक्ति चोरी भी करता है इसकी क्योंकि उसको मज़ा आता है कोई देख लेंगा और वो उसमें करता हूंगा तो अपने तो वो लेडि को भी आनना आता होंगा, ऐसा ऐसी उसको कलपन आती है ऐसा उसको imagination है तो यह Phacicism दूसरा यह Fortunism Fortunism में यह जो व्यक्ति है जिसको यह Fortunism नाम की लेंगिक समस्या है उसको crowded place में या कोई भी जगह पे ladies को touch करने में अपना बदन उसके बदन को घिसने में मज़ा आता है और उसको वो sex की activity करने इतना मज़ा उसको उसमें आता है तो कुछ न कुछ जैसे उनको प्राइवेट पार्ट को मतलब टच करने कोशिश करेगा या बदन को पीछे से या बटक्स को या कंदे को या हाथ को घिसना और वो ऐसा करेंगा कि जैसा वो crowded place में हो और उसको मालम ही नहीं जान पुछ के करेगा और उसमें उसको मज़ा आता है अब इसमें होता क्या है कि समझे वो पकड़े गया या किसने उसको चुन लिया कि यह ऐसा कर रहा है यह बार बार हो रहा है तो उसकी police complaint भी हो सकती है यह दोनों problem की police complaint हो सकती है क्योंकि यह criminal offense है मार भी खा सकता है और उसको यह जो वेक्ति है इसको fraudulism में ही मज़ा आता है जाके बदन को बदन घिसने की कोशिश करेगा तो यह दोनों problem है और यह इनको एक मतलब यह sex की problem है sex की समस्य है उनको normal sex करने में उतना मज़ा आता नहीं है और आता भी होगा ऐसा नहीं कि आता ही नहीं है और इसका इलाज करना ज़रूरी है क्योंकि यह social problem हो सकता है इसमें criminal offense दर्श हो सकता है इसके लिए कुछ दवाईयां है जो OCD के लिए वापरते है obsessive, compulsive disorder के लिए दवाई वापरते है phloxetin जैसी या klumipramin जैसी वो दवाई इसमें काम में आ सकती है main जो है वो है counseling, sex therapy mansovachar, hypnosis सम्मोह नुपचार और hypnosis में past life regression ऐसा कुछ studies में पाया गया है कि इनको sexual abuse बच्पन में हुआ है और sexual abuse मतले इसके उपर लेंगी कर्टाचार हुआ है इसलिए ऐसा वो करता है या दूसरा इनोंने इनके माबाप का sex देखा हुआ रहता है इसे कुछ studies में पाया गया है कि माबाप का sex देखा है उसमें वो घबरा गये और उसमें उनको कुछ तभी लगा कि कुछ तभी भैंकर हो रहा है और उसमें उनके दिमाग में ऐसा कुछ बैठ गया और वो ये करने चालू कि तो sex counseling counseling करना sex therapy है ये करने से भी फायदा हो सकता है ये लोग ऐसे एकदम सामने दिखते नहीं है आपके आज़ोबाज में भी काफी लोग ऐसे होंगे मगर इनको ये problem होता होगा कि भी social functioning इसका damage होता है वो काम मनलब उनके workplace में भी इसका problem हो सकता है workplace में क्योंकि वो ladies रही तो उनको सपर्श करना या ऐसा अंजाने में हाथ लग गया ऐसा बताना तो इसमें उनके ओपर आरोब भी हो सकता है और अभी me too की moment बच चलो है तो इसमें कुछ भी हो सकता कुछ भी संभव है तो इनका इलाज होना ज़रूरी है ये वीडियो आप लोगों को शेर करो whatsapp ग्रूप के ओपर facebook के ओपर ताकि जादा जादा लोगों को इनकी जानकारी होंगी लोग वहाँ साइकेट इसको कंसल करेंगे हम भी online कंसलेशन करते हैं लोगों को सलहा देते हैं कांसिलिंग करते हैं ताकि वह अपना जिएवन अच्छे तरह से जी सकेंगे हमारा मीशन जो है वह सबके लिए मानसीक स्वास्टियर वेशन मुक्त भारत जादा है लोगों को mental education देना उसमें आपका भी हाथ लग जाएगा आपका भी हिस्सा हो जाएंगा आपकी partnership हो जाएगी आप हमें और कहीं बुला सकते हैं लाइन्स लवे रोट्री किलवे और जहां भी संबब हैं वहां बुला ताकि हम वहां लोगों को कर दो लोगों क्या जाएगी भी ही कर दो